हेलो गाइस, आप सभी का एक बार फिर से वेलकम है इंग्लिश बोलना सीखें विद श्याम यादव के इस स्पेशल वीडियो में। और इस वाले वीडियो में हम लोग चर्चाएँ करेंगे कुछ पोलाइट फ्रेजेस को लेकर के। गाइस, आप सभी जानते हैं कि अगर हम लोग किसी से रिक्वेस्ट करते हैं या शिष्टाचार कर्टसी का फॉलो करते हैं तो दैट टाइम हमारे कार्य को होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो जब रिक्वेस्ट से अगर कोई कार्य आसानी से हो सकता है तो फिर गुस्सा किस बात का, और गुस्सा तो हमें कभी करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम किसी से कोई चीज़ प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें पोलाइट होना ही चाहिए। तो डेफिनेट है कि अगर हम लोग पोलाइट रहेंगे तो हमें रिस्पॉन्स भी वैसा ही मिलने वाला है। सो गाइज, कुछ ऐसे फ्रेजेस होते हैं, इंपॉर्टेंट फ्रेजेस हैं, जिनके माध्यम से आप लोग अगर किसी से कोई अगर बाई चांस आपका काम नहीं हो पाता है तो आप लोग किस तरह से उनके साथ पेश आएँ, या किसी से कोई चीज़ अगर हमें लेने की आवश्यकता है तो हम कैसे पेश आएँ। अगर ट्रेवलिंग कर रहे हैं आप लोग कहीं पर, या फिर कहीं पर जा रहे हैं और यहाँ कहीं पर बैठे हुए हैं, आ, कोई व्यक्ति बैठा हुआ है और वहाँ पर आप लोग बैठना चाहते हैं, तो आप लोग अगले कैंडिडेट से कैसे बातचीत करें, किस तरीके से एक जो पोलाइट पोलाइटली आप लोग किस तरह से बात करें, तो इस वीडियो में हम चर्चाएँ करेंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर न्यू कमर्स हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें, और साथ ही अगर ये वीडियो आपके लिए मददगार साबित होता है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। और साथ ही एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि बेल आइकन बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें और कमेंट करना ना भूलें। तो फर्स्ट हम लोग देखते हैं, आपके सामने स्क्रीन पे लिखा I am sorry I couldn't make it that day. देखिएगा, जब आप लोग कोई काम नहीं कर पाते हैं तो एक पोलाइटली आप लोग कह सकते हैं, तो इससे एक शिष्टाचार भी होता है और ये हमारा एक यूँ कहें कि हमारी ड्यूटी भी बनती है कि वास्तविकता में अगर हमने कोई गलती की है तो हमें एक्सेप्ट भी करनी चाहिए। कई बार हम कहते हैं यार माफ़ कीजिएगा, आई बैग योर पार्डन, बहुत सिंपल सा वर्ड है। आ, कई आ, जब आप लोग स्पीच इत्यादि डिलीवर करना चाहते हैं या मान लीजिएगा कहीं पर आप लोग अपनी बात रखना चाहते हैं, अपना पक्ष रखना चाहते हैं, तो बहुत ही आसान है, आप कह सकते हैं अलाउ मी टू से। क्या कहेंगे आप? अलाउ मी टू से, यानी कि आपकी अनुमति से कुछ, आपकी अनुमति से कहना चाहता हूँ या चाहती हूँ। That time it will be the easy sentence, because हम लोग कोई भी आ, अगर अपनी बात रखना चाहते हैं, अपना पक्ष रखना चाहते हैं, अपना कोई स्टेटमेंट देना चाहते हैं, तो दैट टाइम हम लोगों को शिष्टाचार के साथ पेश आना चाहिए और कर्टसी यही कहती है। So that time it will be better for you and will be helpful for you, क्योंकि इससे हमारे काम भी बहुत आसान हो जाते हैं। तो हम कह सकते हैं अलाउ मी टू से।
अब गाइस और भी बहुत सारे सेंटेंस होते हैं, जैसे मैंने बताया कि आप ट्रेवलिंग कर रहे हैं या कहीं ऐसी कंडीशंस में हैं जहाँ ऑलरेडी कुछ कैंडिडेट्स बैठे हुए हैं और आपको लगता है यहाँ स्पेस है और या फिर आप वहाँ बैठना चाहते हैं, तो देखिएगा मैंने कहा कि गुस्सा हमेशा नुकसानदायक होता है और हमें मानव का जीवन मिला है तो डेफिनेटली हम लोगों को शिष्टाचार अपनाना चाहिए, रिक्वेस्ट करनी चाहिए, कभी भी गुस्सा नहीं करना चाहिए। तो अगर कोई व्यक्ति बैठा हुआ है और आप चाहते हैं कि वो थोड़ा सा खिसक जाए तो आप लोग कह सकते हैं will you move a bit please. क्या कहेंगे? Will you move a bit please. अब यहाँ से ए बिट का मतलब होता है जरा सा, तो हमने कहा कि क्या आप थोड़ा सा खिसकेंगे कृपया। तो यहाँ पर एक पोलाइटली जो हमने बोला तो हमें रिप्लाई भी पोलाइटली ही मिलने वाला है, या यूँ कहें कि हमें सीट मिलने की संभावना है बहुत ज़्यादा रहती है। वो बात अलग है कि एक या दो परसेंट लोग ऐसे भी होते हैं जो कहने का मतलब अलग माइंड के होते हैं, बट डेफिनेटली कि आपने अगर पोलाइटली किसी से रिक्वेस्ट की है तो आपको पॉजिटिव आंसर मिलने वाला है। It means आपको सीट मिलने की पॉसिबिलिटीज़ हैं अगर अवेलेबल है तो। या फिर हम लोग ऐसा भी कह सकते हैं कि will you let me sit please, कि क्या आप मुझे बैठने देंगे, क्योंकि अगर वहाँ जगह है, वहाँ स्पेस है तो डेफिनेटली आप लोग उससे रिक्वेस्ट करेंगे और डेफिनेट है कि वो व्यक्ति खिसकेगा, क्योंकि हमें कर्टसी यूज करनी है, शिष्टाचार यूज करना है, हमें पोलाइटली किसी से ये बात कहनी है, पोलाइटली हमें सीट लेनी है, हमें एंगर शो नहीं करना है कभी भी। देखिएगा ज़्यादातर हम लोग अगर will you move a bit please एक लॉन्ग फ्रेजेस अगर आप लोगों को लगता है कि ये बोलने में काफ़ी दिक्कत हो रही है, ऐसी कंडीशन में आप लोग रिक्वेस्ट में सिंपल वे से ये भी कह सकते हैं move a bit please. That time आप लोग डायरेक्टली कह सकते हैं मूव ए बिट प्लीज़। तो गाइस जुड़े रहिएगा इसी तरह के वीडियोज के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। Thank you for watching this video.